इस प्रोफेसर निदी त्रिवेदी हैर और कल हमने बच्चो एक नया चप्टर स्टार्ट किया था विच इस अ टर्बूलन फ्लो इन पाइप उसका अपने इंट्रोडक्शन वाला बेजिक कॉंसेप्ट विडियो ना देखा हो तो जल्दी से जाके देख ले बच्चो उसमें मैंने एक्स्प्लेंड क्या है कि टर्बूलन फ्लो क्या होता है किस तरह से कोई लैमिनार फ्लो है वो टर्बूलन फ्लो में कनवर्ट होता है फिर कितने तरह के उसके वेलोसिटी कंपोनेंट हम देखेंगे इस चेप्टर में वो भी हमने देखा है तो जल्दी से जाके बच्चो देख ले आज का हमारा जो टॉपिक है बच्चो वो है सियर स्ट्रेस इन टर्बूलन फ्लो कल हमने देखा था कि टर्बूलन फ्लो में क यानि क्या होता है षड़ाय मैं परेशर और विशंथ प्लक्चुएशन तौट ही रहता है और उसकी वज़ें से बचो असमें एडिस्टनल सीयर्स प्रोढ़्ड़ूस होता है बचो तो उसको कैसे फाइन करेंगे तर्बुलंड सीयर बतल तरैस को के देखते हैं, तो बच्चो पहली जो थियरी है, वो है बुसीनेस्क थियरी, उसमें बुसीनेस्क जो एक्वेशन दिया है, उन्होंने बोला कि जो टोटल सीयर स्ट्रेस प्रोड्यूस होता है, टर्बुलेंट फ्लू में, वो होता है, समेशन आफ विसकोसीटी, यानि कि वि विसिन्स ने ये एक्वेशन दिया, टाव t equal to eta into du bar by dy, यहाँ ध्यान रखें कि यह है आपकी average velocity, क्या है बचो, average velocity, समझ में आ रहा है, और यह जो eta है बचो, यह आपके लिए नया टम है, अब यह जो eta है बचो, जैसे आपने बढ़ा है, काइनेमेटिक विसकोसीटी, होती है, डाइनेमिक विसकोसीटी और रो होती है, मास देंसीटी, इसी तरह से बचो, यहाँ पे भी इसका कोई relation है, यानि कि काइनेमेटिक एडी विसकोसीटी, इसको बोलेंगे बचो, एपसीलॉन, क्या बोलेंगे, फिर से बोलें मेरे साथ, इसको बोलेंगे हम यह जो एपसीलॉन होता है, यानि कि काइनेमेटिक एडी विसकोसीटी इकवल टू एडी विसकोसीटी इटा, इसे क्या बोलेंगे बचो, हम इटा बोलें, क्या बोलेंगे इटा अपोन मास देंसीटी, अभी क्या हुआ बचो, यह उसने फॉर्मुला दिया, फिर इसको समे एटा है बचो उसकी वाल्यू में यह है कि अगर यह लेमिनार फ्लो हो तो इटा की वैल्यू जीरो होती है, चलो वह तो चलता है, हम यह लेमिनार के अलावे सारी बात कर रहें, थर्मूलेंट फ्लो, तो बोल रहें कि और केस हो, यानि अधर केस के लिए नहों ने बोला कि यह जो इटा होता है बचो यह जो इटा होता है for other case of flow, for other case of flow, चाहे transitional हो, turbulent हो, whatever, यानि ले मिनार्ण ना हो, तो उसके लिए उन्होंने बुला कि यह इटा की value है, वो होगी something several thousand times of mu जेतनी, thousand times of mu, mu is our dynamic viscosity, यानि कि उतनी ज्यादा होगी, यानि कि यह भी एक तरह का अजप्शन ह है, और यह अजप्शन करना कि इटा की value turbulent flow के लिए यह होगी, यह बहुत ही मुस्किल है, बचो, अगर करे भी, अगर करे भी, तो भी हमें accurate result नहीं मिलता, तो यही इसकी limitation है, कि हमें इटा की value नहीं मिल रही, अच्छे से हम अजप्शन नहीं कर पा रहे, तो इसकी वज़े यह theory cancel होए, फिर क्या हो अब चो यही theory को modify किया Reynolds, रेणोल्ड ने बताया कि कोई भी between two, अगर हमें कोई two layer of fluid हो, यानि कि layer of fluid हो, उनमें कोई distance हो, यानि कि अगर fluid का ये layer, ये layer, ये layer, ये layer, ये layer, ये layer, यानि कोई भी दो layer और उसमें कोई छोटा सा distance हो, उनके बीच अगर ह में find करना हो C stress तो उन्होंने ये formula दिया tau equal to rho u dash v dash rho u dash v dash यहाँ पर u dash v dash है बच्चों वो है आपकी fluctuating velocity क्या है fluctuating यह है आपकी fluctuating velocity in the direction x and y in the direction x and y अगर आपको अच्छे से समझना हो कि fluctuating velocity क्या है तो मैंने पहले भी बोला कि introduction वाला वीडियो अच्छे से देखें उसमें हमने बहुत अच्छा explain किया है कि velocity versus time का graph draw करें अगर यह जो है इसकी mean velocity है कुछ इस तरह का flow हो रहा है तो इसको हम बोलेगे यहां से यहां का distance हम बोलेंगे u bar यानि कि यह होगा average velocity अगर कोई point पे मुझे find करना हो तो वो होगी हमारे instantaneous velocity और यह जो fluctuation होगा अगर वो mean से उपर होगा तो positive अगर वो mean line से नीचे होगा तो negative तो कल हमने देखा था बचो क्या देखा था instantaneous velocity ui equal to mean velocity plus or minus fluctuating velocity तो यह कल देखा था अगर आपको अच्छे से समझ ना हो तो प्लीज वो वीडियो देखे चलो जल्दी सब फिर से theory में चलते तो रेनोल ने बचो यह बोला कि हमें अगर find करना हो कोई layer between two layer of a fluid a small distance apart तो यह कुछ equation दिया shear stress equal to rho into u dash v dash फिर क्या हो अब चो यह equation से हमें पता चल रहा है कि यह tau है यह proportional to u dash v dash है यानि अगर fluctuating velocity change होई तो shear stress will be change बट फिर उसने क्या क्या उसने लिया ऐसा करते कि दोनों side average लेते क्या करते है average लेते फिर लिया average यानि उसका final equation जो रेनोन ने दिया वो है tau bar equal to rho u dash v dash whole bar rho u dash v dash whole bar अभी इस theory की limitation यह हुई बचो कि यहाँ जो u dash v dash fluctuating velocity है उसका जो average निकालना है बचो वो physically possible नहीं है हम ऐसे नहीं कर सकते हैं ऐसे find नहीं कर सकते की fluctuating का हर बार average निकाले जो किसी तरह से possible नहीं है तो यह भी इसकी limitation हुई फिर final जो प्रोफेसर प्रंटाल थे उन्होंने एक mixing length theory वाला concept दिया और उसमें उन्होंने अच्छे से यह जो भी इसमें जो भी obstacles थे इस theory में उन्होंने अच्छे से एक नहीं theory दी और यह जो काफी use होती है यह प्रंटाल mixing length theory वो हम next वीडियो में देखने वाले बट इससे पहले यह समझना बहुत ज़्यादा जरूरी था कि प्रंटाल से पहले कीन लोगों ने theory दी और उनकी limitation क्या थी कि स्वजे से प्रंटाल की theory ही use होती है तो यह सारा आपको देखना है next वीडियो में प्लीज हमारी चैनल से connect रहे सब्सक्राइब करें आपके friend को भी share करें and please do like जहां भी है आप से